नवश्कार SBT News में आपका स्वागत है और पेश है इस वक्त जोदपूर बिकानेर जिले की बड़ी खबरें जोदपूर शहर के उत्तर नगर निगम में उप महापोर चुनाव के दुरान कॉंग्रेस के अब्दुलकरीम के सामने भाश्पा की ओर से सुरेश जोशी ने नामांकन तो दाखिल किया लेकिन प्रस्तावक के हस्ताक्षर ही नहीं करवाई और ऐसे में बाद में प्रस्तावक के हस्ताक्षर करवाने गए तो वापसी में आते ही समय बीथ गया नातीजन उनका परशाख खारिस कर दिया गया इस प्रकार कॉंग्रेस के प्रत्याश्ची अब्दुलकरीम को निर्विरोध उप महापोर निर्वाचित किया गया बिकाने शहर के परकोटे में एक जरजर मकान की दिवार बुद्वार सुबै ठै गई गई गनीमती की हाथ से के वक दिवार के आसपास कोई नहीं था सिरफ दो वाहन ही दिवार के नीचे दबे आम तोर पर यहां लोगों की आवाजा ही रहती है शहर के हर्शों के चोक में धरान के पास गली में मकान लंबे अर्से से खाली पड़ा है और इसकी दिवार एक तरफ जुलसी हुई थी जोदपुर दक्षिन में भाजपा के पास स्वयम के 43 वोट थे जबकि तीन निर्दलिय का समर्थन मिला हुआ था जब मेर के चुनाव हुए तो यह सभी 46 पास चद एक ही बस में मजदान करने पहुँचे लेकिन मेर को मिले वोट 45 ही थी ऐसे में एक वोट इदर उदर हो गया और इसके विप्री टिप्टी मेर के चुनाव में भाजपा प्रत्याश्री क्रिशन लड़्धा को भाजपा वे समर्थित पास्चदों के 46 मतों के बजाए 48 वोट मिले ऐसे में भाजपा को दो अत्रिक वोट मिले और यहां कॉंग्रिस प्रत्याश्री गणपस सिंग चुहान को 32 वोट मिले बिकानेर में शुद्ध के लिए युद्ध अभियान के तहत आज स्वास्ते विभाग की टीम ने नोखा में छापे मारी की कारवाही की नोखा के रिकोशित्र में भुचिया की फैक्टरी पर कारवाही की गई CMHR डुक्रे बेल मीना ने बताया कि नोखा में अगरवाल नमकीन भंडार पर कारवाही करते हुए साथ सेंपल लिए गए हैं और साथ ही गंदगी से सटे फैक्टरी को फटकार लगाते हुए विवस्ता सुधारने की नसिहत दी गई है ब्रश्चाण इरोदक ब्यूरों ने विशिष्ट लोक अभियो जक अंडीपीसी मामलात जोथपूर कारले की कनिश्ट सहायक प्रमोत कुमार जैन को दो हजार रुपे की रिश्वत लेते गिरफतार किया उसने यह रिश्वत की राशी अंडीपीसी एक्ट के एक मामले की पत्त्रावली को ज्याले में पेश करने की एवच में ली थी ACP के DIG डोक्र विश्वकांत नहीं बताया कि एरवोकेट रतनाराम विश्वई ने इस समन्द में शिकायत दी थी उसने सत्यापन के दुरान एक हजार रुपे ले लिये और शेश दो हजार रुपे ट्रैप कारवाही के दुरान लेते हुए उसे रंगे हातों पकड़ लिया बिगानेट जिला कलेक्टिव नमित महता ने कहा कि कोविड-19 के चलते त्योहारी सीजन और सर्दी का मोसम बहत चुनोती पूर्ण है कोविड-19 के एडवाइजरी की पानला करवाने में लगे एरिया मजिस्ट्रेट की ऐसे में जिमेदारी ओड बढ़ गई बैठक में कहा कि 16 नमबर तक शहर का नियमित ब्रह्मनकर भीड वाले मार्केट पर नज़र रखे इस दुरान किसी भी दुकान में पठाके विक्रे नहीं होने चाहिए और कोई भी दुकानदार अगर पठाके बेचता मिले उसे समझाईश करे समझाईश के बाबजुद नहीं मानता है तो नियमा नुसार जुर्माना लगाया जाए जोद्पुर नगरिगम उत्तर के महापोर्ट चुनाव के लिए मंगलवार को मतदान के चलते सोजती गेट सिर्थ निगम काराले के चारो तरफ की दुकाने दोपहर तक बंद रही थी ये सितियूप महापोर्ट चुनाव के दुरान बुद्वार को भी रही बुद्वार को भी दोपहर तक निगम उत्तर भवन की चारो तरफ की दुकाने बंद रही सुरक्षा कारणों को देखती हुए सोजती गेट बाटाती राहे से पुलिस चोकी तक यानि निगम भवन के चारों तरफ के रास्तों पर लोगों की जुटने पर पाबंदी रही इन इलाकों में यातयात की विवस्ता को वेकलपिक रास्तों पर डाइवर्ट कर सुचारू करने के लिए अतरिक पुलिस बल भी तैनात किया गया बिकानेर में कोरोना का कहर बढ़ता जा रहा है बुद्वार को बिकानेर में 175 संक्रबितों की पिष्टी हुई है जोदपूर के बास्नी उध्योगी क्षेतर में निर्मानादीन फेक्टरी के दिवार वे टीन शेड गिरने से हाथसे में आठ पृतकों के परिजनों ने मतुरादार माथूर अस्पताल की मोचरी में अपना विरोध प्रदर्शन किया उन्होंने आश्रितों के लिए 25 लाक रुपे का मुआवजा देनी के साथ ही सरकारी नोकरी और श्रहीत का दर्जा दिये जाने की मांग की यहां दिन बर गहमा गहमी का माहोल बना रहा और बाड मेर से कॉंग्रिस विधायक मदनलाल प्रजापत भी जोदपूर आए और वहीं दोपहर में नगर निगम दक्षिन के नवनिर्वाचित महापोर वनिता सेट पी धरनास्तल पर पहुंची विकानेर में दिपावली पर शहर में अंधेरा है लेकिन निगम में कॉंग्रिस वे भाजपा पाश्चदों की राजनिती लगातार चमक रही है भाजपा पाश्चदों ने विरोध दर्श कराया कि राजे सरकार रोड लाइट टेंडर में अडंगे डाल रही है हाईकोट ने पंचाय समिती डेगाना के पूरो विकास अधिकारी प्रहलाद राम डूडी के खिलाफ अनुशासनात्मक कारवाही पर रोक लगाने के आदेश दिये हैं उनकी और से राजसान उच्चन्याले में डायरियाल्चिका पर सुनवाई करते हुए नियादीश दिनेश महता ने उनके खिलाफ संभागी आयुत अजमीर तता जिला परिशद नागोर के मुख्य अधिकारी द्वारा शुरू की गई समस्कारवाही पर रोक लगाने के आदे पुलीस ने टीमों का गठन कर चोरो की तलाश शुरू की है राश्टी शिक्षा देवस के अवसर पर इगनु शेत्रे कारेकरम द्वारा चलाए जाने वाले करियर विकास कारेकरम के पोस्टर का विमोचन संभागी आयुक डूक्टर समिश शर्मा ने किया यह कारेकरम 20 जोतपूर द्वारा विद्यार्तियों को लाब पहुंचाना है जोतपूर के दोनों नगर निगमों में कॉंग्रिस वे भाशपा के खाते में एक एक सीट गई है यहां मुख्यमंत्री अशोग गहलोत और केंद्रे मंत्री गजिंदर सिंग शिकावत के बीच यह सीधी टकर एक एक पर खत्म हो गए नए सीधे से किये गए परिसीमन के बाश शहर के भित्री शेत्र को जोतपूर उत्तर के रूप में नगर निगम मना दिया गया तो जोतपूर दक्षिन में नए जोतपूर को शामिल किया गया और वैसे भी निगम चुनाव गोशित होने के साथ भी बाज़पा के बड़े निताओं को पता था कि उत्तर में यानि पुराने शहर में उन्हें अधिक सीट नहीं मिलेगी और ऐसे में दक्षिन पर ही जोड रखा गया मिशन जीवन अक्षा अभ्यान के तहट महात्मा गांधी उस्पिटल में डोक्टर करन राजवर्मा ने रोटरी क्लब ओव जोटपुर ब्लू सिटी के अध्यक्ष सीए हर्श अगरवाल के प्रोसाहन से एमजेच ब्लड बैंक में प्लाज्मा डोनेट किया ब्लड बैंक इंचार्ज अधिक्षक एवं प्रभारी डोक्टर राश्वरी बहरा, लैप टेक्नीशन अभिशेक टाग वे हनवंत चोहान के ओर से प्लाज्मा डोनेशन का प्रोसेस सफलता पूर्वक संचालित किया गया फिरान इस बुलड इन में इतना ही और फिर हाजिर होंगे तमाम बड़ी खबरों के साथ SBT News के वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन पर क्लिक करें धन्यवार